Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो आज की वीडियो में आप लोगों को मैं जो लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Aario wallet. तो कैसे एक नया एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग है फाइव के प्लस और रेटिंग है फोर पॉइंट फाइव। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन फाइव थाउजेंड से लेकर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है और टेन्योर प्रोवाइड करता है नाइन्टी टू डेज से लेकर थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज तक। और इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट है थ्री परसेंट से लेकर थर्टी परसेंट। तो guys Aario wallet loan application पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस फी के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ ये बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस जरूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा। और गाइस टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो guys Aario wallet loan application को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाता है, maximum loan amount up to eighty thousand rupees. फिर आप लोगों के सामने आ जाएगा लॉगिन का ऑप्शन। लॉगिन करने के बाद आप लोगों को कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करना होगा। बेसिक डिटेल्स फिल करने के बाद प्रोवाइड करना होगा KYC documents. KYC documents provide करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा बैंक डिटेल्स। तो गाइस सारी डिटेल्स फिल करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप लोगों को दिखाया जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं मुझे जो इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन का एलिजिबिलिटी मिला है थ्री थाउजेंड रुपीज़ और टेन डे प्रोवाइड किया गया है सिर्फ एट डेज के लिए। और सर्विस भी काट कर जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव होगा वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ और नीचे आप लोगों को अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो ये क्लिक करने के बाद आप लोगों का एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर review पे। तो अगर सभी बात ये कि अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है, तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाएगा। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन फाइव थाउजेंड से लेकर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से थ्री थाउजेंड से लेकर फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड किया जाता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन नाइन्टी टू डेज से लेकर थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज तक टेन्योर डे प्रोवाइड करता है। बट गाइस ये एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ एट डेज के लिए टेन्योर डे प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही कम है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और गाइस अगर कोई इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं और लोन को टाइमली रिपेमेंट नहीं कर पाते हैं तो आप लोगों को काफ़ी सारे प्रॉब्लम का सामना करना होगा। जैसे कि इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर वायरल करने की धमकी देता है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए लोगों का डेटा का मिसयूज़ करता है। और इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है। फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और इस टाइप के सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और सेवन डेज से लेकर एट डेज तक टेन्योर डे प्रोवाइड करता है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है हैरेसमेंट और ब्लैकमेल।
और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन लेते हो, लोन के रिलेटेड कोई इशूज या कोई प्रॉब्लम होता है, फिर अगर आप लोग इस एप्लीकेशन के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस लोन एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर कोई नंबर दिखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ एक ईमेल दिखने को मिलेगा। अगर आप लोग इस ईमेल पर कॉन्टैक्ट करेंगे तो रिस्पॉन्स मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। तो गाइस अभी बात ही कि Aario wallet loan application loan के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं। तो इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन अनसेफ और रिस्की होता है। अगर आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन पे लोन लेंगे तो आप लोगों को काफ़ी सारे प्रॉब्लम का सामना करना होगा, जो मैं ऑलरेडी इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता चुका हूँ। और एक चीज़ का अगर कोई इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका है, यानी कि आप लोगों ने लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का डेटा का मिसयूज़ किया जा रहा है। तो गाइस इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोग उस एप्लीकेशन के एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए, उस एप्लीकेशन के खिलाफ जाके एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस साथ ही साथ आप लोग अपना कॉन्टैक्ट लिस्ट को बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है, अगर मेरे नाम पे लोन रिपेमेंट के रिलेटेड किसी भी तरह की कॉल और एसएमएस आए तो आप लोग उस कॉल और एसएमएस को इग्नोर करें। और गाइस अगर इस टाइप के सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके परेशान कर रहा है तो इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का सोल्यूशन ये कि एप्लीकेशन की डेटा क्लियर करके एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए। और गाइस आप लोग अपना जीमेल से कॉन्टैक्ट लिस्ट को हटा दीजिए और साथ ही साथ टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज तक अपना सिम कार्ड को ऑफ कर दीजिए। और गाइस अगर उस नंबर पे व्हाट्सएप अकाउंट है तो कुछ दिनों के लिए व्हाट्सएप अकाउंट को बंद कर दीजिए। फिर जब आप लोग टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज के बाद अपना सिम कार्ड को ऑन कीजिएगा तो आप लोग खुद देखेंगे कि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन से कॉल आना बंद हो गया है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का और एक सोल्यूशन ये है कि आप लोग ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, लोन रिपेमेंट के लिए कोई रिकवरी एजेंट घर पे आएगा। तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन इलीगल होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से कोई रिकवरी एजेंट आपका घर पे नहीं आएगा। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके हैरेसमेंट के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और इसकी होता है और आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका है, यानी गाइस आप लोगों ने लोन लिया, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए इस वीडियो के थ्रू ऑलरेडी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन रियल है या फर्जी है आप लोग ऐसे पता कर सकते हैं। उस एप्लीकेशन की ईमेल एड्रेस चेकआउट कीजिएगा, email address Gmail dot com Yahoo dot com पर रहता है तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और साथ ही साथ उस लोन एप्लीकेशन के एड्रेस डिटेल्स को जाके गूगल पे सर्च कीजिए, अगर उस एड्रेस पे उस लोन एप्लीकेशन के नाम शो नहीं होगा तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और गाइस अगर आप लोग प्ले स्टोर में जाकर Aario wallet loan application की one star rating review checkout करेंगे तो हर एक रिव्यू पे ये कहा गया है कि Aario wallet loan application एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है। और गाइस इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन के पॉजिटिव रिव्यू देख के आप लोग कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे पॉजिटिव रिव्यू दिखने को मिलेगा खुद एप्लीकेशन वालों की तरफ से किया जाता है।
और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले प्ले स्टोर में जाकर उस एप्लीकेशन के one star rating review checkout कीजिए और यूट्यूब पे भी उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपरली वर्क कर रही कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज और एट डेज वाले लोन एप्लीकेशन आनसेफ और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और लोन रिपेमेंट करने के बाद भी ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए अगर आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है तो आप लोग इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है, जैसे कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाता है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन अमाउंट चाहिए, तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे आरबीआई रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस यही था आज का एक छोड़न गई। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।